हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं उस्वेल खान और सीचेन एक्सपर्ट चैनल में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम सीखेगे कि मैथट्स क्या-क्या है टपल के अंदर में और कौन-कौन से फंक्शन आप टपल में यूज कर सकते हो आपको मेरे वीडियो कैसे लगे कमेंट में जरूर लिखिए और प्लस अगर ये वीडियो आपके लिए हेलफुल रहा तो चैनल को प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करिया अपना सपोर्ट दिखाए ताकि हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए बनाते रहे तो चलिए 400 लिखक दिखाता है हाँ ये टपल है और अगर इसका हम टाइप लिखते है टाइप अगर हम लिखते है कि इसका आप बता दीजी आप क्या है तो यह मैंने एक टपल क्रेट कर दिया अब जैसे कि मैंने आपको बता या था हमारे पिछले लेक्चर में लेक्चर brac lose में कि जो टपल है यह इमुटेबल इसमें आप ज्जादा कुछ नहीं कर सकते बाइडिफर्ट कुछ performers है जिसके मदद से कर सकते हैं लेकिन भाइडिफर्टत आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो चलिए जिस तरह से मैंने यस में आपको छिखाया तो इसके अंदर में दो ही method आपको मिलते है, count and index, यह count क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको list में भी यह सिखाया था, मैं वापस से सिखाता हूँ, यह count क्या करता है, यह दिखाता है कि आपके टपल में कोई भी element, कोई भी item, कितिनी बार repeat हुआ है, ठीक है, अभी फिलाल, जो टपल मैंने create किया हूँ, उसके अंदर तो कोई भी number एक बार से जादा repeat नहीं हुआ है, तो अगर मैं यह लिखू कि भाई, मुझे यह बता दीजिए, कि यह जो पांच है, यह कितिनी बार repeat हुआ है, तो यह दिखाएगा एक बार, प्लीज वीडियो को last तक देखना ना के लिए, क्यूंकि हर चीज इसमें बहुत important है, हर एक step important है, आप लोगों के लिए, प्लीज इसे last तक का देखिए, ठीक है, उसके बाद में दूसरा हमने देखा था कि user dot, user dot अगर आप लिखते हो, तो दूसरा feature है, इसके अंदर में index का, index value, index feature क्या करता है, किसी भी particular index value दे मुझे देखना है, यह 5 कहां पर है, index value में, तो मैं बोलूगा, मुझे 5 की index value दिखा यह तो दिखा रहा है, 4, कैसे, 1 होगा, 0 पे, 0, 1, 2, 3, 4, तो 5 जो है, यह 4 पे आ गया, ठीक है, तो अगर आप tuple में देखोगे, तो क्योंके tuple by default immutable है, तो इसके अंदर methods में, आपको य use कर सकते हैं, जैसे की length का function है, len, और मैं लिखू कि भाई, मुझे बताइए, कि user के अंदर में कितने elements है, और enter अगर करूं, तो वो दिखाएगा कि 6 elements है, फिर इसके इसी तरह से max करके एक function है, मतलब user नाम के tuple के अंदर में, कौन सा number सबसे बड़ा है, तो 6 number सबसे बड़ा है, तो यह maximum भी दिखाता है, इसी तरह से minimum का भी एक function है, मतलब user में कौन सा number सबसे छोटा है, तो यह आप minimum function से पता कर सकते हो, इसी तरह से आप इनको पुरा जोड़ भी सकते हो, sum, by user में जितने भी number सबको जोड़ दो, तो यह जुड़ गए, तो इस lecture में हमने सीखा, कि tu कौन से methods use होते है, ठीक है, और additional function जो आप tuple में use कर सकते है, अगर आपको वीडियोज helpful लगे, आपको पसंद आए, तो comment section में आप हमें ज़रूर बताइए, ताकि हम ऐसे ही वीडियोज आपके लिए बनाते रहे, और अगर वीडियोज आपके लिए helpful है, तो please channel को like and subscribe करना न भूलिए, और notification का icon को please press करिये ताकि आप updated रहे है, और अगर किसी को भी online training चाहिए, worldwide with 100% expertise guaranteed, तो हम online training provide करते हैं और यह live online training होगी Skype के उपर में, जिसमें demo lectures भी आपको free है, thanks for watching to my channel and thanks for subscribing and thanks for your love and support